मैकेनिज्म देखते हैं aldol condensation का। सबसे पहले यहाँ पर स्टेप वन के अंदर O H negative ion alkali से हमने यहाँ रिएक्ट कराया है। एसिडिक अल्फ़ा हाइड्रोजन एटम जो कि aldehydes में प्रेजेंट होता है, तो यहाँ एसिटल्डिहाइड का मॉलिक्यूल लिया है और इसकी रिएक्शन O H negative ion के साथ में कराई है। ओ एच नेगेटिव आयन यहाँ पर H plus को बाहर निकालेगा, इस सी एच टू पर क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज। तो स्लो स्टेप में हमारे पास में यहाँ पर क्या प्रोडक्ट बन रहा है, वाटर मॉलिक्यूल, और ये यहाँ पर सी एच टू पर नेगेटिव चार्ज, एक लोन पेयर और सी एच ओ बॉन्ड। जो सी एच ओ हमारे पास में यहाँ पर प्रेजेंट है, इसमें ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, के पास पाई बॉन्ड शिफ्ट करेगा, ये कार्बन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पर आके डबल बॉन्ड बनाएगा। तो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज स्ट्रक्चर यहाँ पर बन रहा है, इसके अंदर C H two double bond C hydrogen और ये ऑक्सीजन पर हमारे पास में तीन इलेक्ट्रॉन पेयर और नेगेटिव चार्ज। तो ये स्ट्रक्चर्स यहाँ पर क्या बन रहे हैं, इनोलेट आयन के रेजोनेंस स्टेबलाइज स्ट्रक्चर यहाँ पर बन रहे हैं। स्टेप टू के अंदर यहाँ पर रिएक्शन करानी है हमें इनोलेट आयन की एसिटल्डिहाइड मॉलिक्यूल के साथ में। तो एसिटल्डिहाइड का मॉलिक्यूल यहाँ पर लिया और इसकी रिएक्शन किसके साथ में कराई है, इनोलेट आयन के साथ। इनोलेट आयन में जो कार्बन पर नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है, ये यहाँ पर इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर है, इस वजह से ये न्यूक्लियोफाइल बनेगा। और एसिटल्डिहाइड मॉलिक्यूल के अंदर ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव पर पाई बॉन्ड शिफ्ट करेगा, इस पर डेल नेगेटिव चार्ज आ गया, ये कार्बन पर डेल प्लस चार्ज आ गया, जिसकी वजह से इनोलेट आयन का कार्बन निगेटिवली चार्ज्ड इस कार्बन पर जिस पे डेल प्लस चार्ज आया है जाके बॉन्ड बनाएगा और हमारे पास में यहाँ पर एक एनायन बनेगा न्यूक्लियोफिलिक अटैक से। सी एच थ्री, ये कार्बन पर क्या आ गया यहाँ, एच, ऑक्सीजन पर तीन electron pair negative charge, C H two C H O, ये हमारे पास में यहाँ पर एनायन बना है। और स्टेप थ्री के अंदर जो एनायन हमारे पास में यहाँ पर बना है C H three C H, oxygen पर तीन electron pair negative charge C H two C H O.
ये यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल के साथ में रिएक्ट करके ऑक्सीजन का नेगेटिव चार्ज H प्लस को बाहर निकाल के वाटर में कन्वर्ट करेगा और हमारे पास में यहाँ पर फाइनल प्रोडक्ट हम देख रहे हैं जो कि सी एच थ्री सी के साथ में ऑक्सीजन ने जो हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्ट करा यहाँ पर ओ नेगेटिव ने ओ OH में कन्वर्ट हो गया और ये हाइड्रोजन इसके साथ में सी एच टू और सी एच ओ। जिस कंपाउंड में एक साथ सी एच ओ और ओ एच ग्रुप आ रहे हैं तो यहाँ पर इस कंपाउंड को हम क्या बोलेंगे, एल्डिहाइड भी प्रेजेंट है इसमें और ओल भी प्रेजेंट है तो एल्डोल। लेकिन aldol condensation की मैकेनिज्म हम लोग देख रहे हैं। तो एल्डोल जो है यहाँ पर डिहाइड्रेशन शो करते हैं अगर हम इनकी एसिडिक मीडियम के अंदर हीटिंग करेंगे तो डिहाइड्रेशन ऑफ एल्डोल्स देखो नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर जो हमारे पास एल्डोल प्रेजेंट है C H three C H O H C H two में से एक हाइड्रोजन को अलग करके लिखा और ये C H O group present है। यहाँ से ओ एच नेगेटिव आयन और H प्लस को बाहर निकालेंगे तो वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल गया और H प्लस को बाहर निकालने पर इसका जो बॉन्ड है वो कार्बन कार्बन के बीच में आके डबल बॉन्ड बना देगा। तो एसिडिक मीडियम के अंदर हमारे पास में यहाँ पर ये रिएक्शन हुई है और इसने वाटर मॉलिक्यूल को लूज़ किया है हीटिंग पर। क्या प्रोडक्ट बना है, C H three C H double bond C H C H O. Compound का नाम क्या होगा यहाँ पर, but two ene one al. अब जो कार्बन एटम यहाँ पर C H O group carry कर रहा है वो अल्फा कार्बन एटम्स के साथ वाला बीटा कार्बन एटम, तो यहाँ पर कंपाउंड क्या बना, alpha beta unsaturated aldehyde. Alpha beta unsaturated aldehydes बने हमारे पास में जब हमने यहाँ पर aldol condensation की रिएक्शन देखी। तो ये था mechanism of aldol condensation. Thank you.